Hello student, welcome to our YouTube channel SANRA Advance Education. This is Computer Science and today I'm going to teach you lesson 6. The name of the lesson is Computer Mouse. आज इस लेसन में हम computermouse के बारे में स्टडी करेंगे। computermouse क्या होता है, इसके फंक्शंस को जानेंगे, कैसे काम करता है ये, इसके टाइप्स को जानेंगे और हम किस तरीके से माउस की हेल्प से कंप्यूटर में वर्क कर सकते हैं, इन सभी के बारे में आज के इस लेसन में हम डिस्कस करेंगे। So let's begin the lesson. Introduction. सबसे पहले हम कंप्यूटर जो माउस है उसका इंट्रोडक्शन जान लेते हैं। A mouse is a palm size computer device that moves a pointer or cursor on the computer screen. एक माउस जो होता है वो पाम साइज मतलब हथेली के साइज की कंप्यूटर डिवाइस होती है that moves a pointer or cursor on the computer screen, जो पॉइंटर या फिर कर्जर को कंप्यूटर की स्क्रीन पर मूव करती है। देखिए ये जो है ये मेरे हैंड में ये एक माउस है जिस, जिसकी हेल्प से मैं इस एरो को, कर्जर को स्क्रीन पर मूव कर पा रही हूँ। अब हम बात करते हैं टाइम्स, टाइप्स ऑफ माउस। जो कम माउस है उसके प्रकार के बारे में बात करते हैं। There are three types of mouse. इस बुक में थ्री टाइप्स दिए हैं। सबसे पहला है रोलिंग बॉल माउस, नेक्स्ट है ऑप्टिकल माउस एंड नेक्स्ट है वायरलेस माउस। ये तीन प्रकार इसमें दिए हैं, थ्री टाइप्स दिए हैं माउस के। नेक्स्ट है parts of a mouse. Mouse के पार्ट्स के बारे में हम स्टडी करेंगे। Cable attach mouse to computer. ये के, वो केबल दी गई है जो कंप्यूटर से अटैच्ड होती है, मतलब माउस को कंप्यूटर से अटैच करती है। अगर ये केबल आप निकाल दोगे कंप्यूटर से तो आपका जो माउस है वो वर्क नहीं करेगा। जो पॉइंटर वगैरह है वो सिलेक्शन का काम या फिर कोई दूसरा काम आप इसके हेल्प से करना चाह रहे हैं तो वो वर्क ये नहीं करेगा। Right hand button is use to open menu etcetera. और जो राइट हैंड बटन होता है वो मेन्यू आदि को ओपन करने के लिए यूज़ किया जाता है। इसके अलावा लेफ्ट हैंड बटन होता है। Left hand button is use to select object etcetera. जो left hand, left hand button, button होता है उसका यूज़ करके हम किसी भी ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा scroll wheel moves the mouse, moves the page up and down on the screen. Scroll wheel जो होता है ये आप देख पा रहे हैं, ये स्क्रॉल व्हील है जिसकी हेल्प से हम अपने पेज को अप एंड डाउन कर सकते हैं। नेक्स्ट है body part of mouse where your hand rest. ये माउस की बॉडी पार्ट है जिसकी हेल्प से जिस जहाँ पर हमारा जो हैंड होता है वो रखा जाता है, जहाँ पर हम अपने हाथ को इसके ऊपर रखते हैं। नेक्स्ट है हमारा कर्जर और पॉइंटर। कर्जर और पॉइंटर, देखिए अब हम कर्जर और पॉइंटर के बारे में बात करेंगे। ये आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, यहाँ पर एक कर्जर आपको दिख रहा होगा, पॉइंटर दिख रहा होगा। यही पॉइंटर होता है जिसका यूज़ करके हम किसी भी ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करते हैं। ठीक, The cursor is an arrow on screen that moves as you move the mouse. जो कर्सर होता है ये एक एरो होता है स्क्रीन पर और जैसे ही हम माउस को मूव करते हैं वैसे ही ये एरो भी मूव करता है। To work with the object on the desktop, किसी ऑब्जेक्ट में हमें काम करना है डेस्कटॉप पर, the pointer is moved over the object and a but and a button on the mouse is clicked. देखिए आप किसी भी ऑब्जेक्ट को ओपन करना चाहते हैं तो आप उसके ऊपर माउस के कर्सर को लेकर जाएंगे, पॉइंटर को लेकर जाएंगे और उसके बाद क्लिक कर देंगे, माउस का बटन क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट है पोजिशनिंग the mouse. Mouse की जो पोजीशन होती है वो कहाँ पर होती है, ये हमारा पूरा सेट दिया है, यहाँ पर कंप्यूटर भी दिया है, माउस दिया है, प्रिंटर दिया है और बाकी सीपीयू वगैरह सभी चीज़ इसमें दी हुई हैं। The mouse rest on the mouse pad next to the keyboard with a cable pointing toward the computer. जो माउस होता है वो माउस पैड पर रखा जाता है, कीबोर्ड के बराबर में, कीबोर्ड के पास ही रखा जाता है और इसके अलावा इसकी जो केबल वगैरह होती हैं वो कंप्यूटर से अटैच्ड होती हैं, कंप्यूटर में लगी हुई होती हैं सारी। अब हम बात करते हैं कि हम अपने माउस को किस तरीके से पकड़ सकते हैं। होल्डिंग the mouse, mouse को पकड़ना या होल्ड करना। देखिए किस तरीके से हम होल्ड कर सकते हैं। Palm rest on the mouse body, जो हमारी हथेली होती है वो माउस की बॉडी पर होती है। इसके अलावा index finger rest the left button, और जो इंडेक्स फिंगर होती है वो हमारी माउस के लेफ्ट बटन पर होती है। Middle finger on the right button, जो मिडल फिंगर होती है वो हमारी राइट माउस बटन पर होती है। Wrist rest on the table top, और इसके अलावा जो रिस्ट होती है, हमारी कलाई होती है, वो हमारी टेबल के ऊपर होती है। Last two fingers and thumb hold the side of the mouse, और इसके अलावा जो हमारी लास्ट दो फिंगर हैं वो और एक जो हमारा थंब होता है वो कंप्यूटर की साइड वाली स्क्रीन, साइड वाली बॉडी पर होती है, जैसे इसमें दिख, इसमें दिख पा रही हैं। ये यहाँ पर ये हमारा थंब है और दूसरी साइड दोनों हमारी लास्ट वाली फिंगर दी गई है। अब है, अब हम बात करते हैं कि हम माउस को मूव कैसे करें, how to move mouse. Moving the mouse, move the mouse around the mouse pad. Mouse pad के ऊपर या माउस पैड के चारों तरफ हम माउस को मूव करेंगे। Watch the screen and see, watch the screen to see what happen to cursor. अब हम माउस पैड पर जैसे ही माउस को घुमाएंगे उसके साथ ही साथ हमें ये भी देखना है कि जो स्क्रीन है कंप्यूटर पर उसका जो कर्सर है वो किस तरीके से, मतलब क्या हो रहा है उसमें कर्सर में। The cursor will not move if the mouse is in the air.
जब हम माउस पैड के ऊपर कर्जर को रख करके मूव करेंगे, मतलब माउस को रख करके मूव करेंगे माउस पैड पर, तो हमारा जो कर्जर है वो मूव करेगा। इसके साथ ही जो अगर हम जो माउस है उसको हवा में हिलाएँगे तो हमारा जो कर्जर है वो बिल्कुल भी मूव नहीं करेगा। कहने का मतलब ये है कि जो माउस होता है वो माउस पैड पर ही वर्क करता है। अगर हम उठा करके काम करेंगे तो वो हमारा वर्क नहीं करेगा। इसके अलावा क्लिकिंग the mouse, mouse को क्लिक करना, किस तरीके से हम माउस को क्लिक कर सकते हैं, देखिए ये इस तरीके से होल्ड किया हुआ है, लेफ्ट क्लिक करेंगे हम, इस तरीके से दिया गया है, प्रेस करेंगे और डबल क्लिक करेंगे, दो बार क्लिक करके, ठीक है, दो बार हम क्लिक कर देंगे एक ही बटन को तो वो हमारा डबल क्लिक हो जाएगा। रिवीजन ऑफ द चैप्टर, इस चैप्टर का revision, the cursor is an arrow on the screen that moves as you move the mouse. जो कर्सर होता है वो स्क्रीन पर एक एरो होता है और जैसे ही हम माउस को मूव करते हैं, घुमाते हैं, वैसे ही हमारा जो कर्सर होता है वो भी मूव करता है। इसके अलावा a mouse is a palm size computer device that moves a pointer और cursor on the computer screen. जो माउस होता है वो पाम साइज कंप्यूटर डिवाइस होता है that moves a pointer या कर्सर, ये जो कि एक पॉइंटर को या कर्सर को कंप्यूटर की स्क्रीन पर मूव करने का काम करता है। तो ये था आज का लेसन। इसका एक ऑब्जेक्टिव टाइप है, इसे देख लेते हैं। Objective type question, tick right the correct option. Move the cursor around the, हम जो माउस है move the mouse around the, हम अपने माउस को किस पर मूव करेंगे, सीपीयू पर करेंगे, मॉनिटर पर करेंगे या फिर माउस पैड पर करेंगे। तो हम अपने कर्सर को कहाँ पर मूव करेंगे, माउस पैड पर। तो इसका जो करेक्ट होगा वो माउस पैड होगा, ठीक। तो ये था आज का लेसन। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.